गाइज मैं अभी आ गया हूँ जंगल में और अपने खेतों की तरफ आ गया हूँ। तो मैं आपको एक जानवर से मिलवाने वाला हूँ। अगर आपको जानवर दिखाई दे तो मुझे ज़रूर बताइएगा। गौर से ज़रा देखिएगा उस जानवर को जो आगे की ओर जा रहा है। उसे हम नीलगाय या थिंक घोड़परास कहते हैं यहाँ पे। और ये मुझे दिख गया है और बहुत दिनों के बाद दिखा है। वैसे तो ये इसी जंगल में रहता है लोग, अब देख रहे हैं ये मेरे ख्याल से इस जंगल के अंदर जो है एंट्री लेने वाला है। अगर मैं दौड़ के जाऊंगा तो मे बी वो भागने की कोशिश करेगा। तो देखिए वो अंदर घुस गया, देखिए भाग गया वो। और पिछली वीडियो में मैंने जो आपको बताया था, दूर से दिखाया था कि ये जो वाइट कलर का जो फर हुए जो देख रहे हैं, ये जो घास है, ये जो खरपतवार है, जो मैंने बताया था आपसे कि इसी से जो है गांव में जो है पलानी बनाता है लोग, छोटे-छोटे घर बनाता है लोग, इसे अच्छा से बांध कर और रसरी से अच्छा से बांध कर बनाता है लोग। अब ये देख लीजिए कैसा है। और ये मतलब कई एकड़ में जो है फैला हुआ है, मैं बता नहीं सकता कितने एकड़ में है हुआ ये। बेसिकली ये जंगल है और इसी जंगल में जो है पोखरा भी है, तालाब भी है, पानी भी बहुत सारे होंगे, जानवर भी होंगे। तो फ़िलहाल मैं इसी विषय में मैं आपको बताने वाला था कि यही वो खरपतवार है जिसे जो है गांव के लोग जो है अगर खेत में हैं तो खेत में इसी को बनाकर पलानी जो है बनाते हैं और अपने फसल को देख रेख करते हैं। फ़िलहाल आप देखिए गौर से, ये सरसों है, अभी जो है रोपा गया है और निकल भी गया है। आप अगर गौर से देखेंगे तो यही सरसों है, एक अच्छा से देखिए। और अभी जो है वो जानवर जो है इसी को खा रही थी, तो मैंने देखा तो मैंने सोचा कि आप लोगों को भी दिखा दूं कि ये जानवर जो है कैसे परेशान करती है किसानों को। फ़िलहाल आपको एक आवाज़ सुनाई दे रहा होगा बैकग्राउंड में, वो धान जो है कुटाई हो रहा है। अब देखिए धान इस प्रकार से कुटाई हो रहा है। पहले के लोग क्या करते हैं कि झाड़ना शुरू करते हैं या तो पीटना शुरू करते हैं धान को, लेकिन अब जो एक मशीन आ गया है वो मशीन के बारे में भी आपको मैं बताऊंगा, एक वीडियो बनाऊंगा उस विषय में भी, क्योंकि वो गांव में भी आ गया है। और ये देखिए धान, ये धान इतना छोटा हो चुका है। इसका रीज़न ये है कि इसे जो है भरपूर पानी नहीं मिल पाया है। और एक और मैं आपको दिखा दूं, अभी शहर में जो है एक पूजा हुआ था करवा चौथ, आपने सुना भी होगा करवा चौथ, और सब लोग बहुत जानते भी है करवा चौथ, शहर में तो बहुत प्रचलित है करवा चौथ। यही वो घास है जो हमारे ऐसे ही फेंके रहते हैं, इसी घास को ले जाकर जो है करवा चौथ में जो है पूजा किया जाता है और छोटे-छोटे टुकड़े टुकड़े करके देते हैं लोग। ये देख लीजिए ऐसा ही खेत में पड़ा हुआ है, कोई पूछने वाला नहीं है। तो ये है हमारे गांव में, कोई पूछने वाला नहीं कि पर शहर में जो है इसे बेचता भी है लोग, खरीदता भी है लोग और इस विषय में जानता भी है लोग। अब आगे देखिए, और आगे तो मैं कुछ खास नहीं बताऊंगा क्योंकि अभी तो मुझे एक ही जंगल में जो है जानवर दिख गया है और आगे भी एक दिखा हुआ है, लेकिन थोड़ा सा वो दूरी पे है, तो शायद जूम भी अगर करूँ मैं कैमरा को तो शायद आपको दिखाई नहीं देगा, लेकिन आप देखेंगे गौर से तो देखिए झाड़ी जो है इस प्रकार से होता है। मैं आपको बताना भूल गया था। ये देखिए बेसिकली ये झाड़ी है, ये पूरा जो है यहाँ से उठ कर जाता है। लेकिन शहर में क्या होता है कि ये दो डंटी या तीन डंटी जो है ले लेता है लोग और इसी को सेल करता है लोग। तो खैर पूजा चाहे जैसे भी हो है तो। और देखिए बैकग्राउंड में आपको कुछ आवाज़ नहीं दे रहा है, वहाँ पे धान जो है कुटा रहा है। और क्या कर रहा है ना कि जैसे कि गेहूं होता है ना जो भूसा फेंकता है, उसी प्रकार से वो है धान को अलग और उसके जो पतवार हैं उसको अलग फेंक देता है। ये देखिए आगे एक और जंगल में जो है आपको जानवर दिखाई देगा और कुछ लोग जो है भैंस चराने आए हुए हैं खेतों में, भैंस के लेकर, जैसे कि गाय के लेकर आते हैं लोग, भैंस के लेकर आता है लोग। तो चलिए आगे भी देखेंगे, मिलवाएंगे आपसे। गाइस मैंने अभी आपको बताया था कि कुछ गांव के लोग जो हैं भैंस चराने आए हुए हैं और हमारे सामने एक जो है भाई मिल चुके हैं और ये हैं राजू राय। पूरे गांव के लोग जो है इन्हें राजू राय कहते हैं और ये पेशे से गवाला भी हैं, दूध भी बेचते हैं। अगर इनके पास एक भैंस है तो और भी जितने भी किसान होंगे उन्होंने भैंस या गाय रखा होगा तो वहाँ से वो दूध लेकर और डेयरी फार्म या जो होटल होते हैं, दुकानों में जो होते हैं, वहाँ पे जो है ये दूध देते हैं। तो भैया मैं आपसे एक पूछना चाहूँगा कि ये जो भैंस है कौन सा नस्ल का भैंस है ये, आप बताएंगे?
ये पंजाब नस्ल का भैंस है।
पंजाब नस्ल भैंस है। तो आप मुझे ये बताइए कि ये दिन में यानी कि सुबह में कितना दूध देती है और शाम में कितना दूध देती है?
सुबह में पाँच लीटर और शाम को पाँच लीटर।
यानी कि टोटल जो है दस किलो जो है दूध देती है दोनों टाइम में।
हाँ।
अगर इसका देखा जाए तो टोटल जो है इसका प्राइस कितना होगा, यानी कॉस्ट कितना आएगा इस भैंस का?
इसका कोर्स आएगा एक लाख दस हज़ार।
एक लाख दस हज़ार है। आप देख लीजिए गांव में जो है एक लाख दस हज़ार लेकर घूमा जा रहा है और यही शहर में जो है अगर आप देखेंगे तो ऐसे ही शहर में छोड़ दिया जाता है, गाय हो या चाहे भैंस हो। तो कुछ लोग जो है गाय पालता भी है अलग शहर में और वहाँ पे जो है सिर्फ भूसा देता है। लेकिन यहाँ पे देखिए हरा हरा ये घास है और बहुत सारे भी मिलेंगे, लेकिन हरा हरा मिलेंगे। तो इससे क्या होता है कि दूध का जो मीठापन होता है बहुत बढ़िया होता है। मैं सही बोल रहा हूँ ना जी?
नहीं जायज़ बात है। सही बात है।
मतलब जो है दूध का जो है मिठास अलग होता है, शहर का दूध का जो है मिठास बिल्कुल अलग होता है, टेस्ट में भी बहुत ज़्यादा फ़र्क आता है।
बहुत बहुत फ़र्क।
अब आप देख लीजिए इनके पास जो है कुल मिलाकर ये ये कितने की होगी?
ये तीस हज़ार का इसका प्राइस होगा।
मतलब ये तीस का होगा और एक दस का होगा, तो कुल मिलाकर एक लाख चालीस हज़ार लेकर ये घूम रहे हैं।
और मैं आपको बता दूं कि कुछ लोग कहते हैं कि गांव में कुछ नहीं है, तो गांव में बहुत कुछ है, आप कुछ भी कर सकते हैं। अभी तो इनके पास दो भैंस हैं, इनके पास मैंने सुना है कि दस करीब भैंस हुआ करता था और इनके पास जो कैपेसिटी थोड़ा सा कम है अभी, तो इसलिए उन्होंने अपना जो है एक सिर्फ भैंस रखा हुआ है, वो भी बहुत ज़बरदस्त नस्ल का जो है भैंस जो रखे हुए हैं। और इनके पॉकेट में मैं देख रहा हूँ मोबाइल भी है, ज़रा मोबाइल दिखाइएगा कौन सा मोबाइल रखे हुए हैं। ये देखिए स्क्रीन टच भी रखे हुए हैं, ओप्पो का रखे हुए हैं।
ओप्पो
ये कितना का है ओप्पो?
ये है अठारह हज़ार का।
अब सोच लीजिए कि अट्ठारह हज़ार का ये जो है ओप्पो रखे हुए हैं। और कुछ लोग कहते हैं कि गांव में कुछ नहीं है, तो गांव में भैया बहुत कुछ है, अगर करना चाहें तो बहुत कुछ है, लगन होना चाहिए, है कि नहीं?
सही बात है।
तो अब मुझे ये बताइए कि अभी जो धान का जो है कटनी चल रहा है, तो धान के कटनी जो है बहुत लेट हो गया है, इसका क्या रीज़न हो सकता है?
जी। रीजन है कि पनियारी कम हुआ, बारिश कम हुआ इस इधर।
ये अच्छा, बारिश कम हो गया इसके वजह से। अभी हम उधर जंगल की ओर गए थे आगे की ओर, तो देखे कि बहुत छोटा छोटा जो है धान था, उसमें मतलब अभी हुआ ही नहीं था।
लेट हुआ। पानी नहीं मिला वो टाइम से पानी उसमें नहीं मिला, बारिश नहीं हुआ।
अच्छा, टाइम से पानी नहीं हुआ, बारिश नहीं हुआ, इसके वजह से जो है वो डाउन हो गया।
वो छोटा छोटा हो गया, डाउन हो गया।
अच्छा, तो कुछ लोग जो है अभी राई बो दिए हैं, राई बोने का क्या अभी बहुत जल्दी बो दिए हैं?
जल्दी बो दिया, खेत खाली था, गौ धान बोआया नहीं उसमें, धान नहीं बोया इसीलिए राई बोआया।
हम्म हम्म। अच्छा, धान नहीं बोया तो फिर उन्होंने क्या कर दिया कि राई बो दिया, ताकि एक फसल अगर नहीं हुआ तो फिर दूसरा फसल जो है टाइम पे हो जाए।
दूसरा फ़सल हाँ हो जाए।
ये अच्छी बात है किसान लोगों के लिए। और आगे अगर मैं जूम करके आपको दिखाऊं तो उस पार में भी जो है एक रोड है, वहाँ पे जो है एक ट्रैक्टर जा रहा है और छोटा सा हाथी वाला जो होता है ना शहर में जो होता है, जो सामान ले जाता है, उसको ले जाकर खेतों में जो है उस पर धान लाद कर ले जाएंगे। और देख लीजिए गांव के हरियाली को आप गौर से ज़रा देखिए। अभी सूरज की किरणें आपको दिखा दे तो कितना लालिमा टाइप का दिखाई दे रहा, बिल्कुल क्लीन। और बादल तो मैं आपको बिल्कुल क्लीन ही दिखाऊंगा। और ये देखिए मैं जंगल में हूँ और यहाँ पे बिजली का खंभा भी है इस जंगल में, और आगे भी है, अगर आप देख रहे हैं मेरे वीडियो में तो कहीं ये मार ना दे, थोड़ा सा मैं साइड हो जाऊँ। और धान का देखकर जो है ये देखिए कितना मस्त धान लग रहा है। इसका जो ये कौन सा धान है जी?
है इसको बोलते हैं सत्ताईस पी सैंतीस।
सत्ताईस सत्ताईस पीस सैंतीस है धान है ये।
पी सैंतीस।
तो धान का भी फसल बहुत बढ़िया हो चुका है, कहीं कहीं हो चुका है, कहीं कहीं नहीं है। तो आज के लिए वीडियो आई में इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद।